Pascal law padh kar एक बच्चे ने JCB बनाया। मैं आपको बताऊं कि लगातार हमारे बच्चे जो हैं ऐसे काम कर रहे हैं जो पूरे देश में जो है अपना नाम रोशन कर रहे हैं। और जो बच्चे की आप साइड स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, ये किसी बाहर की रियासत, बाहर के राज्य या बाहर की यूटी का नहीं है, हमारे जम्मू और कश्मीर और कश्मीर का है ये। ये बच्चा जो है सेकेंडरी स्कूल में जो है अपनी तालीम कर रहा है और इसका नाम बासित मंजूर है। Pascal law padh kar जो है इसने अपने हाथों से हाइड्रोलिक JCB बनाया और इसका ताल्लुक सीर हमदान का ये रहने वाला है। और आपको भी मालूम है, जो बच्चे साइंस स्टूडेंट हैं, Pascal law क्या कहता है, यानी कि P equal to F by A, P pressure और F force, A हो गया एरिया। अगर ये फार्मूला आप साइंस के स्टूडेंट ने पढ़ा होगा तो इस बच्चे ने भी जो है, जो कि ये Pascal law padh kar जो है हाइड्रोलिक JCB बना डाला। आप देख सकते हैं कि इसकी उम्र कितनी है और सेकेंडरी स्कूल में ये पढ़ रहा है और सेकेंडरी स्कूल में जो बच्चा तालीम ले रहा है उसकी उम्र कितनी ही होगी, ये आप सब बाखूबी जानते हैं। बासित मंजूर इसका नाम है और इसका माइंड देख लीजिए, इसका टैलेंट देख लीजिए, इसका आर्ट देख लीजिए, इसकी तालीम देख लीजिए किस तरह की है। जिस बच्चे ने अपने हाथों से JCB बना डाला और सब कुछ कंट्रोल जो है अपने हाथों में रखा, उसमें स्टेबलाइजर भी लगाया हुआ और उसमें जो है सारा ऑटोमेटिक कंट्रोल जो है वो रखा हुआ, पूरे अपने हाथों से जिस तरह से वो कंट्रोल कर रहा है वो चल रही है और जिस तरह से वो अगर बैक कर रहा है तो बैक रिवर्स भी हो रहा है। साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि जो JCB का लोडर होता है वो भी कहीं के कहीं जगहों पे उठा रहा है, फिर उसको जो है ज़मीन में, अ, बिछा रहा है, बैठा रहा है। और दूसरी अगर बकेट की बात करें तो दोनों लोडर और बकेट दोनों जो है उठा रहा है और कंट्रोल एक जगह पे रखा हुआ है। कितना माइंड और बच्चा, इसकी उम्र, और साथ ही साथ हमारी सूत्रों के मुताबिक ये इंफॉर्मेशन हमें मौसूल हुई है कि इस बच्चे का कहना है कि मुझे फैमिली की बहुत ज़्यादा सपोर्ट रही है, साथ ही साथ स्कूल के टीचर्स साहिबान की बहुत इसमें जो है उन्होंने हेल्प करी मेरी, बहुत उन्होंने जो है मेरा हो-, हि-, हिम्मत हौसले को बढ़ाया और ख़ास करके उस स्कूल के जो प्रिंसिपल थे उसने जो है काफ़ी ज़्यादा मेरे हौसले को जो है और बुलंद किया, मेरी जो है सबसे ज़्यादा जो है उन्होंने मोरल हाई किया, मेरी सपोर्ट की और मैं यहाँ तक पहुँचा। और साथ ही साथ इस बच्चे का, बासित मंजूर का ये कहना है कि मुझे ये स्कूल में जो है एक प्रोजेक्ट के तौर पर जो है वो काम दिया गया था और मैंने आज जिस तरह से प्रोजेक्ट कंप्लीट किया। इससे पहले भी मैंने जो कि एक खबर आप तक पहुंचाई थी, एक व्यक्ति जिस तरह से कास्तीगढ़ डोडा का रहने वाला था। वहाँ उसने अपने हाथों से लकड़ी का, यानी कि वुडन का जो कि JCB तैयार किया था और किस तरह से ऊपर बैठकर रोटेट करके बर्फ उठाकर दूसरी जगह जो है वो गिरा रहा था। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे जम्मू कश्मीर में बच्चों में टैलेंट, बच्चों की पढ़ाई, बच्चों की जहनीत और किस तरह से हो रही है। बस कहीं ना कहीं जो है आप बच्चों को जो है आगे आना है, आपने माँ, अपना नाम रोशन करना है, अपने माँ बाप का नाम रोशन करना है। बहुत ही कम उम्र में इस बच्चे ने जो है प्रोजेक्ट कंप्लीट किया और कहीं वो दूर की बात नहीं है कि हमारे हिंदुस्तान में जो कि जो साइंसदान हुआ करते हैं, कहीं बाहर के रियासतों के नहीं, यही बच्चे जो हैं मेहनत करके जो है हमारे हिंदुस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं, जम्मू कश्मीर का नाम रोशन कर सकते हैं। इस बच्चे ने इतना प्रोजेक्ट बनाया तो आने वाले वक्त में अपनी एज के साथ साथ जिस तरह से इसका माइंड बढ़ेगा, इसकी तालीम, इसकी एजुकेशन, इसकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, तो कितने बड़े और काम, कितने बड़े और प्रोजेक्ट ये करेगा। तो आप लोगों से आग्रह है, आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए ताकि उन बच्चों तक पहुंचे जो बच्चे जो कि ऐसी जहनीत रखते हैं, ऐसा टैलेंट रखते हैं, ऐसी, ऐसा माइंड रखते हैं, तो उन तक पहुंचे, वो भी अपने प्रोजेक्ट में जो है काम शुरू कर दें। और उसके बाद जो है जो भी इनकी इच्छा है, चाहे वो साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, किसी भी प्रकार से वो किसी भी विभाग में जाना चाहते हैं, तो बस अपने टैलेंट को जो है वो सामने लाई। मैं इससे पहले भी बार बार कह चुका हूँ कि आप हमें बस कांटेक्ट कीजिए, किसी भी तरह का आप में टैलेंट है, किसी भी तरह का, हम अपने प्लेटफॉर्म पे जो है आपको लाएंगे और उसके बाद तमाम जम्मू कश्मीर की आवाम तक जो है आपका टैलेंट पहुंचाएंगे। फिलहाल इस बच्चे के लिए आप कमेंट सेक्शन में जो आपके मन में राय है वो रखें और उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।